अभी सब्सक्राइब करें Sadhna एस्ट्रो, आपके सुख दुख का साथी।
मन को स्ट्रेंथन करने के लिए ऑन अ डेली बेसिस क्या करना होगा? एक घंटा खुद को देना होगा। अभी एक घंटा बोलेंगे तो अभी चले जाएंगे सारे, एक घंटा नहीं देना पड़ेगा, आधे घंटे से ही का, आधे घंटा काफ़ी है, आधा घंटा काफ़ी है। क्यों? क्योंकि जो हम करेंगे वो हमारे घर का कल्चर बन जाएगा, घर की मर्यादाएं बन जाएंगी और घर की वाइब्रेशन बन जाएगी। आज जब अपने घर जाएंगे वापस तो घर में एंटर करके सेंस करने की कोशिश करना कि मेरे घर की वाइब्रेशन कैसी है, वो भी प्रायोरिटी। घर का साइज, घर का इंटीरियर, घर की डेकोरेशन, घर की टेपेस्ट्री इज ओके, बट घर की वाइब्रेशन, थोड़े दिन के बाद तो उस पेंटिंग और टेपेस्ट्री की तरफ ध्यान भी नहीं जाता है। ध्यान जाता है? रोज़ रोज़ देखेंगे अपने घर के डेकोरेशन को, कोई कौन देखता है? It's just an object lying around in the house. लेकिन वो जो घर की वाइब्रेशन है उसमें सारे पल रहे हैं, बच्चे उसमें बड़े हो रहे हैं। वो घर की वाइब्रेशन ऐसी होनी चाहिए कि आपके घर में कोई एंटर करे और कहे आपके घर में आकर ना बड़ा सुकून मिलता है। घर की वाइब्रेशन कौन क्रिएट करता है? घर की वाइब्रेशन किससे क्रिएट होती है? तो हमारी जो थॉट्स हैं वो हवा में है। आप घर पे हैं, आप ऑफिस पे हैं, आप मंदिर में हैं, आप शॉपिंग मॉल में हैं, आप रेस्टोरेंट में हैं, लोग सेम हैं, लोग सेम हैं, लेकिन हर एक जगह क्योंकि हमारी थॉट प्रोसेसेस अलग होती हैं तो उस जगह की वाइब्रेशन अलग होती जाती है। तो अगर अपने बच्चों को पावरफुल बनाना है तो घर की वाइब्रेशंस में पावर एंड पीस होने की ज़रूरत है। अगर घर की वाइब्रेशन में स्ट्रेस है, एंगर है, हर्ट है, वरी है, तो बच्चे कमज़ोर एनर्जी से पल रहे हैं और बड़े हो रहे हैं। एंड वो एनर्जी सिर्फ हमारे थॉट प्रोसेस से क्रिएट हो सकती है। इज इट पॉसिबल कि हम अपने मन को सारा दिन शांत और स्थिर रख सकें? कौन सी बातें हमारे माइंड को डिस्टर्ब करती हैं?
Expectations from others.
Expectations from?
Others. It should be like the happiness should be in oneself. But with time we do expectations with people around and we seek happiness in others. So हम उसको डिटैच कैसे करके खुद में वापस वो खुशी लेके आते हैं।
ओके, तो खुशी क्या है? खुशी मेरी हर थॉट में है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, हम यहाँ से बाहर निकले, अपनी गाड़ी में बैठे, हमें घर पहुँचना है, हम जा ही रहे थे ठीक से, लेकिन किसी ने गलत तरह से रास्ते में गाड़ी चला दी, हमारी गाड़ी को थोड़ा सा डेंट लग गया, ज़ोर से भी लग गया हो सकता है। सिचुएशन, इट्स अ सिचुएशन। अब उस सिचुएशन में हमने रिस्पॉन्ड कैसे किया वो डिसाइड करेगा कि I am happy और I am disturbed. वो व्यक्ति किस तरह से गाड़ी चला रहा था, that doesn't decide. Dent कितना बड़ा पड़ा, that also doesn't decide. What decides whether I'll be happy or no will depend on how I will respond to something like that when it happens. अब जैसे ही ऐसा डेंट पड़ा, what is our first immediate reaction? First immediate thought क्या होता है? नई गाड़ी थी, सड़क भी खाली थी, सडनली कोई आ गया और इतना जोर सा वाला लग गया। What is the first reaction? उसको गाड़ी चलानी नहीं आती, हमें नहीं चलानी आती, किसको नहीं आती? उसको गाड़ी चलानी नहीं आती। अच्छा ओके ठीक है, एक उसको गाड़ी चलानी नहीं आती और
Argument, anger.
Anger, हाँ, और एनीथिंग एल्स? नुकसान। और अब ये सारा कुछ जो हुआ, ये सारा कुछ जो हुआ, और ये तो कोई सिचुएशन ऑफ लाइफ भी नहीं है, इसको तो सीन बोलते हैं, सिचुएशन भी नहीं बोलते हैं। It's just a scene, आया और गया। एक मिनट, दो मिनट, पाँच मिनट का सीन होगा, उस पाँच मिनट में मैंने अपनी खुशी को गवा दिया। Now ask yourself, worth it for a dent on the car? Worth it for a dent on the car? नहीं, हाँ नहीं बोल रहे। Worth it for the dent on the car? No? Sure? Sure? Yes or no? क्या yes? Sure. Of what? It's not worth it. So then just respond a different way. Just respond a different way, which means अपनी गाड़ी के डेंट से ऊपर प्रायोरिटी रखिए अपने मन की खुशी को। The fact that all of us are safe and हमें कुछ नहीं हुआ, the fact के सामने वाला भी सेफ है और उसको भी कुछ नहीं हुआ, the fact कि वो सिर्फ गाड़ी का एक डेंट है, तो, तो कितना शुक्रिया करना चाहिए उस सीन के अंदर, कितना शुक्रिया करना चाहिए। और शुक्रिया करने के बजाय हम गुस्सा कर रहे थे, हमें शुक्रिया नहीं करना चाहिए। ओ कुछ हुआ नहीं, सब ठीक है, बढ़िया, शुक्रिया। कितना शुक्रिया करना चाहिए था। जैसे ही उस समय शुक्रिया करते तो आप जितना उस समय हैप्पी थे उतनी आपकी हैप्पीनेस क्या हो जाती, बढ़ जाती है। So every scene that is coming and every response that I am creating is either going to deplete my happiness और It's very simple.